माती अध्याय तेईस शब्द आठ। परंतु तुम राबी न कहलाना, क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो। और पृथ्वी पर किसी को अपना पिता न कहना, क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है जो स्वर्ग में है। क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है। और स्वामी भी न कहना, क्योंकि तुम्हारा एक ही स्वामी है, अर्थात मसीह है, मसीह। तो इधर हमको यीशु मसीह क्या बोल रहा है कि हमको हर एक को जो भी स्वर्ग पिता ने यीशु से बातें बोली है, सब कुछ इस बाइबल पर लिखेला हुआ है। और वही शब्द स्वर्ग पिता का शब्द लेके हमको हर एक घड़ी चलने का है। तो इधर हमको आठ में मिलता कि किसी को भी बड़ा दर्जा देने का नहीं है इस दुनिया पर। कोई भी हो जाए, प्रचार सिखाने वाला पादरी हो जाए, कोई भी हो जाए, सबको जो कोई सत्य बोलता है, जो कोई यीशु मसीह का जैसा बात सुनाता है, पढ़ाता है, उससे सीखकर हम लोग आगे जाकर वही हम लोगों को करने का है। नहीं तो दूसरों के नीचे दबा के रहेंगे तो आप और आपका परिवार कभी बुरी जिंदगी से और नरक से कभी नहीं बचेंगे।
मैं एक बार एक सभा में गया था, तभी उधर सुना रहे थे कि हम कैथोलिक लोगों ने दूसरों नीचे, दूसरों के नीचे दब के रहना मांगता है। जो हमारे बुजुर्ग लोग हैं कैथोलिक कलीसिया में, उनके हमेशा उनके पैरों के ठेले हम लोग झुककर वो लोगों का सुनकर हमारी जिंदगी गुजारने का है। ये बिल्कुल गलत है। तो ऐसा यही बात गलत बात हर ज़्यादा से ज़्यादा हर प्रचार में यही गलत बात होती है। आज एक मैं वीडियो देखा, वो वीडियो में भी गलत बात है। वो वीडियो का लिंक मैं डाल देगा, अंग्रेजी में है, किसी के पास जाके उस पढ़ के ले लेना उसको। सुनो कि एक दूसरों को उंगली करके ये लोग खुद का गुजारा करते। तो ये दूसरों के ऊपर उंगली किया करके आज कैथोलिक धर्म छोड़ के म, मस, मसीहा करके क्रिश्चियन करके हजारों वो लोगों का कलीसिया है। क्यों? वो लोगों ने उंगली किया, वो लोगों ने बोला कैथोलिक चर्च गलत कर रही है, कैथोलिक चर्च मेरा नहीं सुनता है, कैथोलिक चर्च मेरी बात मानती नहीं है करके ये लोग छोड़कर गया कैथोलिक लोगों, कैथोलिक कलीसिया से और खुद का कलीसिया बना लिए। हजारों हजार कलीसिया है आज इस दुनिया पर। हर एक बोलता मैं उनका कलीसिया का पादरी है, मैं इसका पादरी है, मैं उसका पादरी है। कोई भी दंगा नहीं है, सब जुटे लोग हैं। कैथोलिक चर्च छोड़कर तू जाएगा तो तू जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा। आज इंडिया में भी यही हाल हो रहा है। कौन कौन आता है, खुद का कलीसिया का नाम लेके आता है, खुद प्रचार करते हैं, लोगों को क्रिश्चियन भी करते हैं उनका कलीसिया का। बाद में ये लोग हमारे कैथोलिक लोगों को जिंदा मारते हैं, कैथोलिक लोगों के सिस्टरों को रेप करते हैं। किस वजह से? ये जो झूठे लोग आते हैं वो लोग दूसरे धर्म के लोगों को क्रिश्चियन बनाते हैं और ये दूसरे जाति का लोग समझते हैं कि कैथोलिक लोगों ने इनको क्रिश्चियन बनाया नहीं।
तो यही बात आज हमको इधर मिलती है। तुम सभी सभी ना कह लाना, क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो। जब भी मैं कैथलिक, एक पवित्र कैथलिक बना और मैं दूसरों के प्रचारों के द्वारा मैं आज पवित्र कैथलिक बन गया तो मेरे को एक साल के ऊपर हो गया, एक साल एक महीना हो गया। तो अभी मैं वो लोगों को भाई, वो लोगों को मेरी बहन करके मैं आज बोल सकता है कि जो लोग मेरे पहले से प्रचार करते हैं, नहीं तो मैं पवित्र कैथलिक होने के बाद भी जो लोग पवित्र कैथलिक बन गए उनको हर एक को मैं आज भाई बहन कह सकता है। लेकिन जो आज तक पवित्र कैथलिक नहीं बनाए उनको मैं भाई बहन में नहीं बोल सकता, मेरा दोस्त करके मैं नहीं बोल सकता। इसलिए मेरा कोई भी प्रचार सुनो, मेरा हर एक प्रचार में तेरे को नहीं मिलेगा कि मैं हर एक शब्द के आगे पीछे भाइयों और बहनों करके मैं पुकारता है। नहीं, भाइयों भाइयों और बहनों करके मैं पुकारेगा तो मैं गलत रहेगा, मैं भी उनके जैसा बुरा इंसान कहलाएगा। तो जब तक तू पवित्र कैथलिक नहीं बनता है, मैं तेरे को भाई नहीं कह सकता है, क्योंकि तुम्हारा जो जीने का तरीका है वो शैतान का है, और शैतान और यीशु एक साथ नहीं है। यीशु शैतान को उसका दोस्त नहीं बोलता। इधर यीशु मसीह ने बोला कि तुम सब भाई हो। कौन? तुम, तुम बोले तो कौन? तुम सब बोले तो कौन? तुम सब बोले तो यीशु मसीह का शिष्य लोग एक दूसरे के भाई हो। जो लोग यीशु मसीह का बात मानकर यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, वो लोग सब, वो सब एक दूसरे का भाई है। तो हमको ये बाइबल का पढ़ाई करना मांगता है। जैसा स्कूल में जाएगा तो पढ़ाई होती है, हर एक कक्षा में सात आठ सब्जेक्ट रहते हैं और हम लोग दिल दिल और मन लगा के हम पढ़ाई करते हैं। इतना हम लोग हमारे मन में रखते हैं, दिल में डालते हैं, दिल में रखता है और परीक्षा के समय हम लोग दिल से वो लिखते हैं। तो सबसे ज़्यादा पढ़ाई हमको करने का है ये बाइबल की, लेकिन बाइबल की कुछ भी पढ़ाई होती नहीं है। बाइबल की जो पढ़ाई असल में होनी मांगती थी, हर एक शब्द का अर्थ निकाल के वो शब्द को हम लोग हमारे ज़िंदगी में इस्तेमाल करके वो शब्द के अनुसार हमारी ज़िंदगी जीने का ये हर एक इंसान का कर्तव्य है। ये हर एक इंसान करना ही मांगता। अगर आप लोग ये नहीं करते हैं, आज तक आप लोगों ने नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में जा ले और पाँच दस मिनट में बच जा और आज से ये करना शुरू कर ले। मैं आसमान से नीचे नहीं टपका, मैं भी इसका पाठ करके इसको समझ के बाइबल को हर एक शब्द को मैंने ज़िंदगी में इस्तेमाल करके मैं हर एक शब्द जी रहा हूँ। ये करने के बाद ये जब भी हम लोग करते हैं तभी हमको ये करने के लिए, प्रचार करने के लिए हमको पवित्र आत्मा मदद करता है। हमारे मुंह में पवित्र आत्मा शब्द डालता है। बाइबल में लिखेला हुआ है कि कितना भी मुश्किल समय हो जाए, पवित्र आत्मा तेरे मुंह में शब्द डालेगा। जब भी आप यीशु मसीह का भाई बनता है, आप स्वर्ग पिता का बच्चे बनते हैं, तभी हमारे साथ परमेश्वर है और हमारे जिंदगी यीशु मसीह की जैसी हो जाती है। परमेश्वर ने हमको अधिकार दिया है, हमको हर एक चंगाई हमको दिया है।
तो ये चंगाई का इस्तेमाल होता है जब भी मैं स्वर्ग पिता का बच्चा जब भी बनता है, तभी की मैं इस शब्द में जी सकता हूँ, तभी हर एक शब्द पर मेरा विश्वास रहेगा और हर एक शब्द मेरा जीवन होएगा। मेरा जीवन के द्वारा दूसरों को यीशु मसीह महसूस हो जाएगा। परमेश्वर जीवित है करके लोगों को मेरे जीवन से मालूम होएगा। तो इसीलिए इधर यीशु मसीह ने अच्छी तरह से समझाया कि तुम रब्बी न कहलाना, क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो, और पृथ्वी पर किसी को अपना पिता ना कहना, क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है जो स्वर्ग में है। तो हमारा दिल, हमारा मन, हमारा सोच, हमारे आंखें, हमारा हर एक चीज, हर जीवन हमारा सिर्फ यीशु मसीह के ऊपर होना मांगता है। जो यीशु मसीह का जीवन था वही जीवन आज मेरा भी जीवन होना मांगता है। थोड़ी सी गलती होएगा, थोड़ा इधर उधर होएगा तो बहुत मुश्किल तेरे बदन पर, तेरे जीवन में आ सकता है। तो इसीलिए जितना जल्दी हो सके पवित्र कैथोलिक बन जा, क्योंकि सिर्फ दया पर रहने के लिए मत सोच। जब अब तक, अब तक तेरा जीवन तेरी मां के कोख से और अब, अब तक तेरा जीवन सिर्फ परमेश्वर की दया पर चल रहा है। तुम बोलता है मैंने प्रार्थना किया है, मैंने मारियम का प्रार्थना रखा है, मैं कलीसिया में जाके हर रविवार को जाके मैं प्रार्थना करता हूँ, मास में मैं रहता हूँ एक घंटा हर रविवार को, इसीलिए मेरे को परमेश्वर ने दिया है, बहुत दिया है।
ये आपके अच्छे कारनामे के लिए नहीं दिया परमेश्वर ने। ये हर एक कैथोलिक की गलत सोच है। बोलते हैं कि मेरा तरीका है ये हिसाब से प्रार्थना करने का, और इसलिए मैं ये हिसाब से प्रार्थना करता करके मेरे को परमेश्वर दे रहा है, मेरी प्रार्थना परमेश्वर सुन रहा है और मेरे को चंगाई हो रही है। ये गलत है। ये तुम पुराना नियम में रहते, ये जीवन यीशु मसीह आने से पहला लोगों का ये जीवन था। जब भी यीशु क्रूस पर चढ़ा और पवित्र आत्मा आया, तब से हमको नया जीवन मिला है और ये नया जीवन हम लोग जीना मांगता है। इसमें प्रार्थना नहीं है, नया जीवन में प्रार्थना नहीं है। नया जीवन में हम लोगों को दूसरों को हम लोग सिखाना मांगता है कि चंगाई कैसी मिलेगी, कैसा पवित्र जीवन जीने का, कैसा पवित्र कैथोलिक बनने का, ये सिखाने का मेरा काम है, मेरा प्रार्थना करने का काम नहीं है। मैं खुद बैठ के घुटनों पर पढ़ के मैं मेरे लिए प्रार्थना नहीं करता पूरा दिन। मैं शब्द का पढ़ाई करता हूँ, मैं शब्द पर ध्यान रखता हूँ, मैं शब्द सीखता हूँ ताकि मैं दूसरों को पढ़ाऊं, ताकि मैं मेरा खुद के जीवन में वो शब्द इस्तेमाल करके एक नेक जीवन, एक पवित्र जीवन, यीशु मसीह का जीवन मैं जी सकूं। ये मेरा हर एक घड़ी, ये मेरा सोच होना मांगता है। और जो लोग आज तक बोलते हैं कि उनके प्रार्थना के वजह से वो लोगों को परमेश्वर ने चंगाई दिया है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि बुरे लोगों का प्रार्थना परमेश्वर के पास पहुंचता नहीं है। सुनने का तो छोड़ दे, परमेश्वर तेरा बात नहीं सुनता करके वो तुम बिल्कुल तेरा दिमाग से हटा दे।
तू बुराई में है, मैं भी यही सोच रहा था पहला, मैं बुरा इंसान हूँ और फिर भी मेरे को परमेश्वर जीवन में इतना अच्छा, इतना चंगाई मेरे को दे रहा है। ये, ये बात मैं भी वही सोचता था। मैं भी तुम लोगों का ही जैसा कैथोलिक था पहला। मैं खुद सोचता था कि मैं बुरा होने के बाद भी मेरे को परमेश्वर चंगाई दे रहा है, तो बुरा करने में कुछ मुश्किल नहीं है, ये मेरे सोच थी। मैं बुरा करता रहूं और प्रार्थना करता रहूं, मेरे को चंगाई मिलती जाएगी, ये गलत है। इसमें एक दिन तेरी जल्दी मौत हो जाएगी और तू सीधा नरक में टपक जाएगा। मेरा भी वही था कारनामा, मेरा भी जीवन वही था। जब तक हर एक कैथोलिक पवित्र कैथोलिक नहीं बनता है, उनका जीवन में जो चंगाई आती है वो परमेश्वर की दया के वजह से आती है। कि जैसा परमेश्वर ने बोला है, पंछियों को मैं खाना देता हूँ, पेड़ों को मैं पानी लगाता हूँ, मछलियों को मैं खाना देता हूँ, सबको मैं दे रहा है, जानवरों को खाना दे रहा है, सबको दे रहा हूँ, और इंसान को नहीं दूंगा। इंसान बुरा बन गया करके मैं इंसान को छोड़ देगा? तो हर एक कैथोलिक को चंगाई जो मिलती है वो स्वर्ग पिता की दया से। उसमें तुम्हारा अच्छाई, तुम्हारा अच्छा काम, तुम्हारी मेहनत, उसमें कुछ नहीं आता है। एक गलत सोच मन से आज से हटा दे। अगर तू ये गलत सोच लेके तुम चलेगा तो जरूर तेरा मौत जल्दी होएगा। तो हर एक कैथोलिक को क्या सच है, शब्द हमको, स्वर्ग पिता का शब्द हमको क्या कहता है, हमको क्या कहने के लिए शब्द हमको बोलता है, वो मेरा हर एक घड़ी यही मेरा काम होना मांगता है।
और जब भी मैं शब्द जीता हूँ, बोले तो मैं यीशु मसीह का जीवन में जी रहा हूँ, तभी मैं स्वर्ग का जीवन इस दुनिया में जीना मैं शुरू किया है। जैसा स्वर्ग पिता का जो प्रार्थना है, हम बोलते हैं हर घड़ी, उसके बाद मारियम का प्रार्थना बोलते हैं, तो ये स्वर्ग पिता का जो प्रार्थना है उसमें लिखा हुआ है कि जैसा दुनिया, जैसा स्वर्ग में है वैसा ही चंगाई दुनिया में भी हो जाए। और ये कौन करेगा? ये आशीर्वाद, ये चंगाई हमको परमेश्वर ने दुनिया बनाने के समय दिया था। जेनेसिस 1:28 में जाके देख ले, पहला पुस्तक पुराने बाइबल का। हमको हर एक चंगाई हमको दिया है। जब ये दुनिया बनाए है, जब ये इंसान बनाया है, इंसान को हर एक आशीर्वाद स्वर्ग पिता ने दी छोड़ा है। और जब भी हम लोग पवित्र कैथोलिक बनते हैं तभी ये चंगाई जो हमारे ऊपर रखी हुई है, इंसानों को ये चंगाई प्राप्त किया हुआ है, करके रखा है, वो हम लोग इस्तेमाल कर सकते। जब भी हम लोग पवित्र कैथोलिक बनते तभी हमारे आंखें खुल जाते, नहीं तो सिर्फ कमाने का ही हमारे आंखें रहते और मेरे को जो अच्छा लगता है वो ही प्राप्त करने के लिए मेरे आंखें चलते हैं। मेरा मन वही करता है, मेरा बदन भी वही करता है। लेकिन जब भी मैं पवित्र कैथोलिक बनेगा तभी मैं स्वर्ग का जीवन में दुनिया में जिएगा, स्वर्ग का आंखें मेरे हो जाएंगे। जैसे पिता का आंखें है, जैसा पिता देखता है हर एक इंसान के लिए चंगाई देखता है, वैसा ही हर एक इंसान की चंगाई मैं भी देख रहा हूँ। तो ये बात होना मांगता है। सबको तुम गाली देके फिरेगा, सबका तुम वाट लगाते लगाता जाएगा, सबका चोरी करता तुम जाएगा, और तुम बोलेगा मैं प्रार्थना रखता हूँ, मैं कलीसिया में जाता हूँ हर रविवार को, कुछ फायदा नहीं है। तेरा मौत इतना बुरी हो जाएगी कि तेरा पूरा खानदान, तेरा पूरा परिवार, तेरा पूरा पीढ़ी जो आने वाली है वो सब तुम्हारा मौत थी उससे बुरी मौत वो लोग मरेंगे, क्योंकि तुम्हारा शराब भी वो लोगों के ऊपर है। तो हमको ये ध्यान रखना मांगता है कि दुनिया में किसी को हमारा पिता नहीं करने का, मेरे जीवन के ऊपर किसी को अधिकार चलाने को नहीं देने का। ये शब्द हमको बोल रहा है कि किसी के नीचे दब के नहीं रहने का, कोई भी हो जाए। वो लोग तुमको गलत बोलते हैं। हमको यीशु मसीह ने साफ साफ बोला है, मार्क सोलह पंद्रह में हमको साफ साफ बोला है कि जाओ सबको मेरा शब्द पढ़ाओ, सुनाओ, सिखाओ और चंगाई भी वो लोगों को करके दिखाओ, ताकि आगे जाके वो भी यीशु मसीह का ही जैसा कर्तव्य और काम करते जाएंगे। तो हमको किसी के गलत शब्द, बुरे शब्द के नीचे दब के हमको नहीं रहने का है। जो लोग गलत बोलते हैं, जो लोग बुराई में है, उनका कभी नहीं सुनने का, क्योंकि यीशु मसीह बोलता है कि तुम्हारा एक ही पिता है। सब बात हम लोग सिर्फ स्वर्ग पिता की बात मानने का, जो स्वर्ग में है उनकी बात है बाइबल, और ये बात छोड़कर किसी का भी बात हम लोग नहीं मानने का। कोई भी बोलेगा तेरे को ये बीमारी है, तेरे को वो बीमारी है, उनको हम लोग बोलने का कि ये बीमारी यीशु मसीह के नाम से मेरा जीवन में नहीं है। स्वर्ग पिता का इच्छा है, स्वर्ग पिता का सपना है कि मैं एक जीवन, एक पूरा चंगा जीवन में जीने का, हर तरफ से मेरा परवरिश, मेरा अच्छाई, मेरी चंगाई हो जाएगी। Jeremiah 29:11.
तो हमको ये बात, पिता की बात मानकर हमको चलने का है, किसी का भी नहीं बात सुनने का। हमको लोग गलत बोलेंगे, सब लोग बोलेंगे। देखो रबाई बोला है, स्वामी बोला है, पिता बोला है, किसी का भी बात पर ध्यान हम लोग नहीं रखने का। मेरा जीवन है यीशु मसीह का जैसा, हर एक घड़ी हर एक समय में यीशु मसीह का जैसा जीवन जीने का। जो लोग मेरे ऊपर कुछ भी बोलता है वो सब लोग झूठे हैं, वो सब लोग बुरे हैं, क्योंकि वो यीशु मसीह का जैसा नहीं बने, वो मेरे भाई अब तक नहीं बने। तो ऐसा लोगों का बातें हम लोग उठाकर समुंदर में फेंकने का यीशु मसीह के नाम से। ऐसा लोगों के बात जो मेरे ऊपर जो बोली है वो बात को श्राप डालने का, वो बात को बांधने का और समुंदर में फेंकने का यीशु मसीह के नाम से। और यीशु मसीह बोला कि जो मैं मुंह से बोलेगा वो जरूर हो जाएगा। कि हर एक श्राप, हर एक बीमारी, हर एक धोखा मेरा जीवन से हट जाएगा और मेरे को हर जगह से मेरे को सिर्फ चंगाई मिल जाएगी। ये है वचन है परमेश्वर का मेरे लिए।